Hello friends, welcome back once again on Awaken Brains. मैं आप सब दोस्तों का एक बार फिर से Awaken Brains पर welcome करता हूं, स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। दोस्तों ये अपडेट है Jammu and Kashmir service selection board की तरफ से, आप देख रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर। और आप सब जानते हैं कि Jkssb ने हाल ही में पंचायत सेक्रेटरी की जॉब के लिए एप्लीकेशन फॉर्म्स को इनवाइट किया था। उसके बाद जो लास्ट डेट उसकी थी पंचायत सेक्रेटरी की जॉब की एप्लीकेशन फॉर्म्स की, वो ख़त्म होने के बाद Jkssb ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे एडिट ऑप्शन का लिंक प्रोवाइड किया, ताकि किसी भी कारण अगर किसी कैंडिडेट का एप्लीकेशन फॉर्म गलत हुआ है, गलती से भी कोई गलती हुई है, तो उसको वो एडिट कर सकते हैं, उसका एक लिंक प्रोवाइड किया गया था। अब इस पर यह क्लेम किया जा रहा था कि Jkssb इस एडिट ऑप्शन के लिए अब जो एडिट किया जाएगा फॉर्म, उसके लिए सौ रुपये क्लेम कर रही है, सौ रुपये जो है वो ले रही है, चार्ज कर रही है। तो इसी के चलते Jkssb ने इसकी क्लैरिटी अपनी ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पे दी है। इसी के बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कि Jkssb अब सौ रुपये एक्स्ट्रा चार्ज क्यों ले रहा है। दोस्तों अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आप बने रहिए शुरू से लेकर लास्ट तक। अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं और ये वीडियो देख रहे हैं, तो इसी तरह का कंटेंट देखने के लिए आप इस चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब का बटन जरूर प्रेस कर लें, साथ ही साथ बेल का नोटिफिकेशन आइकन बटन प्रेस कर लें ताकि हर लेटेस्ट वीडियो हमारे एंड से आप तक पहुंचता रहे। दोस्तों अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में फीडबैक देना ना भूलिएगा। तो बिना वक्त गवाए चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप सब जानते हैं कि पंचायत सेक्रेटरी की जॉब के लिए एप्लीकेशन फॉर्म्स ऑनलाइन जो है Jkssb ने इनवाइट किए थे, उसकी लास्ट डेट खत्म हो चुकी है। उसके बाद एडिट का ऑप्शन अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे एक लिंक प्रोवाइड किया गया था ताकि आपकी अगर कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म में कोई गलती है, मिस्टेक है, उसे करेक्ट किया जाए। और उसका लिंक जो प्रोवाइड किया गया था उसके बाद ही ये क्वेरी सामने आई कि Jkssb सौ रुपये जो है वो एक्स्ट्रा चार्ज कर रहा है अब एडिट के लिए। तो इसकी क्लैरिटी देने के लिए Jkssb ने ये साफ कहा है अपनी ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पे, आप यहाँ पे देख सकते हैं Jkssb ने ऑफिशियली आज ये सुबह सुबह ही अपनी ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पे बता दिया कि हम ये एक्स्ट्रा सौ रुपये चार्ज क्यों कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्लैरिटी देते हुए इन्होंने कहा कि हम जो पाँच सौ रुपये फीस ले रहे थे फॉर जनरल कैटेगरी और एटसेट्रा के लिए, उसमें चार सौ रुपये हम schedule caste, schedule tribe, physically handicapped और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए ले रहे थे। Candidates having submitted application form under reserve category अगर है तो उसके लिए ये चार्जेस थे। अगर वो चेंज करना चाहता है और अगर उससे गलती से वो जो है कैटेगरी का बटन प्रेस किया गया था या ऑप्शन उनके द्वारा क्लिक किया गया था तो उनने चार सौ रुपये ही पे किया होगा। और अब वो अगर रिजर्व कैटेगरी का बंदा नहीं था, गलती से हुआ था और वो जनरल कैटेगरी का इंसान है, ओपन मेरिट का इंसान है, जनरल कैटेगरी का जो वो कैटेगरी का कैंडिडेट है। अब वो जब जनरल कैटेगरी को क्लिक करेगा तो चार सौ रुपये उसने पहले दिया तो सौ रुपये उसका जो बचता है Jkssb वो चार्ज करेगा और उसके चलते उसे सौ रुपये अब देना पड़ेगा जनरल कैटेगरी के लिए। मैं दोबारा इस ट्वीट को पढ़ लेता हूं ताकि आपको आसानी हो जाए। यहाँ पे Jkssb कह रहा है fee payable rupees 500 for general category etcetera and rupees 400 for SC, ST, PWD and EWS categories. Candidates having submitted application forms under reserved categories and intending uh, to change modify category from reserved to general have to pay the balance amount that is 100 rupees. तो ये क्लैरिटी Jkssb ने दी है, इसीलिए अब इसके चलते Jkssb जो है वो यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ का लिंक आपको दिखा रही होगी। अगर आप यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर यहाँ पे इस कैटेगरी के लिंक में आपने कैटेगरी से अब जनरल कैटेगरी में आना है, गलती हुई थी अब उसको ठीक करना है, ओपन मेरिट के कैंडिडेट हैं आप, तो आपको ये हंड्रेड रुपीज़ एक्स्ट्रा अमाउंट पे करना होगा जो कि फाइव हंड्रेड टोटल बनता है। तो यही क्लैरिटी थी, कोई एक्स्ट्रा चार्ज Jkssb के द्वारा नहीं लिया जा रहा है। एडिट ऑप्शन में सिर्फ कैटेगरी में अगर आप जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट थे और रिजर्व कैटेगरी में आपने क्लिक कर दिया था, अब एडिट करके उसे जनरल कैटेगरी करना चाहते हैं तो बैलेंस अमाउंट हंड्रेड रुपीज आपको पे करना होगा। तो दोस्तों यही अपडेट था Jkssb की तरफ से, अपने ट्विटर हैंडल पर उन्होंने जो दिया। आई होप कि ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। किसी भी कारण अगर आपके दोस्त किसी मिसअंडरस्टैंडिंग में है तो उनकी ये कंफ्यूजन आप इस वीडियो से ज़रूर दूर करें, इसको शेयर करें उनके साथ। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, सपोर्ट करें, बेल का नोटिफिकेशन का आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर लेटेस्ट अपडेट हमारे एंड से इन फ्यूचर भी आपको मिलता रहे। साथ ही साथ इस वीडियो को जो है वो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में फीडबैक देना ना भूलिएगा। Thank you so much once again for watching this video on Awaken Brains. All the best and God bless you all.